ये वीडियो मैं लड़कों के लिए बना रही हूँ। सबसे पहले मैं लड़कों से कहना चाहूँगी कि नौकरी पर जाते हुए, अपने बिज़नेस पर जाते हो, माँ बाप के पैर छू कर निकला करो। आप उनके पैर छुओगे ना तो उनके दिल से आशीर्वाद निकलेगा। आप अपनी नौकरी में प्रमोशन पाते जाओगे और आपके काम में आप जो भी आप बिज़नेस करते हो आगे बढ़ते जाओगे। आप पढ़ लिख कर बड़े हो जाते हो और मैंने बहुत देखा है लड़के अपने माँ बाप को बस चुप करा देते हैं। ठीक है, वो आप पढ़ लिख गए हो, आपको किसी विषय का ज़्यादा नॉलेज है, पर उनको ज़िंदगी का अनुभव है, तो कम से कम उनको सत तरीके से तमीज़ से बात करा करो। अगर आपको कुछ अपनी राय भी रखनी है, आपको पता नहीं है उन्होंने आपको कितनी परेशानियों से पाला होगा। आपके माता पिता घर के असली मालिक हैं। आप, मैं कहती हूँ भगवान की पूजा भी मत करो, बस अपने माता पिता की देखभाल कर लो। जब आप पढ़ लिख जाते हो और ज़िंदगी में सफल हो जाते हो ना, तो अपनी सफलता का रूप अपने माता पिता को कोई मत दिखाना। आप उन्हीं की वजह से ही सफल हो। माता पिता ना दिखाई देने वाले भगवान हैं, बस आप इतना समझ लो। अगर आप उनका अनादर कर रहे हो ना, तो समझो भगवान का अनादर कर रहे हो। और अब आप सफल हो गए हैं, कुछ बन गए हैं, आप जवान भी हो गए हैं और अब वह बूढ़े हो गए हैं, अब आपकी बारी है उनका ध्यान रखने की। आपको मैं एक बार बता दूं कि जितनी भी ज़िंदगी में उलझनें आती हैं ना आपकी, वो इसलिए आती हैं क्योंकि लड़के लोग बहुत बुरी तरह माँ बाप से बात करते हैं। अपनी माँ बाप का आप दिल दुखाते हो, उनकी आंखों में आंसू देते हो। अगर उनके साथ चलोगे, उनका हर कहना मान के चलोगे, देखना आप ज़िंदगी में कितने आगे बढ़ते जाओगे। अगर आप उन ध्यान नहीं रखोगे ना, तो मैं आप मेरी बात लिख कर रख लो या स्टैम्प पेपर पर लिख कर रख लो। अगर आप कोई बिजनेस भी करते हो, कोई भी आप कोई काम कर रहे हो और आप वो काम बड़ी मेहनत से 99% तक कर लेते हो, देखना 1% से वह काम होता होता रह जाएगा अगर आपने अपने माँ बाप को खुश नहीं रखा हुआ। या यूँ कहूँ कि बड़ी मेहनत से आप पहाड़ की चोटी पर चढ़ जाओगे और ऐसा पैर फिसलेगा कि सीधा ज़मीन पर आकर गिरोगे। तो हमेशा यही होता रहेगा आपके साथ, मेहनत भी बेकार जाएगी और कोई काम नहीं, काम भी नहीं हो पाएगा। जो अपने माँ बाप का देखभाल नहीं करते तो भगवान भी आपको देखभाल नहीं करेगा। वो कहते हैं ना, जो किया है वही लौट कर आएगा, आपके साथ भी वही होगा। अभी भी संभल जाओ। जब हम माँ बाप बूढ़े और बीमार रहने पर लगते हैं ना, तभी उनको आपकी ज़रूरत पड़ती है। किस्मत वाले होते हैं वो लोग, उनके माँ बाप का आशीर्वाद है। जाके देखो अनाथ आश्रम में जिनके माँ बाप ही नहीं हैं, जब तक वो जिंदा है ना, तो जब तक उनके लिए कुछ कर लो। जब वो नहीं दिखेंगे तो आपका मन कोसेगा कि हम उनके लिए कुछ नहीं कर पाए।
आप आज अपनी इच्छाओं को कम कर लो। उनके जाने के बाद आपकी सारी ज़िंदगी पड़ी है अपनी इच्छाएँ पूरे करने की। अगर माँ बाप अनपढ़ भी हैं तो आपको उनसे मिलवाते हुए किसी शर्म नहीं आनी चाहिए। कितना दुख होता है उन्हें आप जब कहते हो क्या आप उनसे बात मत करना, मम्मी बड़ी आपके ऐसे कपड़े पहनते हो, ऐसे पहनते हो। आपको तो गर्व होना चाहिए कि उन्होंने आपको पढ़ा लिखा के इस लायक बनाया है। और ख़ासकर जब आपकी शादी हो जाती है, आपकी अपनी पत्नी से मतलब सास बहू की नहीं बनती है तो आप क्या करते हो, अपने माँ बाप को जाके वृद्धाश्रम जाके छोड़ आते हो। आपके हाथ नहीं कांपते माँ बाप को छोड़ते हुए, आपका मन नहीं रोता? कैसे बेटे हो आप? जैसे आपकी शादी हो जाती है तो मैंने कई लड़कों को कहते सुना है कि हमारे खर्चे बढ़ गए हैं, अब हम बीवी बच्चे को पालें या अपने बूढ़े माँ बाप को देखें। उन्होंने भी तो मेहनत करके आपको पाला है। और कई बार मैंने ये भी देखा है कि आप लोगों की नौकरी लग जाती है लड़कों की, तो लड़के दूसरे शहर चले जाते हैं, बूढ़े माँ बाप को यहाँ छोड़ जाते हैं, बीमार माँ बाप को। तो क्या पड़ोसी उन्हें खाना देने आएंगे? अगर आपको वहाँ सेट भी होना है तो उसके बाद जहाँ भी अभी आप हो, अपने माँ बाप को अपने साथ रखो। मैंने ये भी देखा है कि जैसे आप शहर में रहते हो और माँ बाप मान लो जहाँ रहते हैं वो वहाँ से नहीं हिलते हैं कि नहीं हम यहाँ तो रहेंगे, फिर कभी कभी आपके साथ आप शहर रहने आ जाते हैं तो कोई आपसे पूछता है कि कैसे हो, तो बोलते हैं जी अरे हम तो बड़े परेशान हैं, हमारे माँ बाप आए हुए हैं, हम तो बंद गए हैं, अभी दूसरे बेटे के घर जाएंगे तब जाके हम फ्री होंगे। यह कौन से बोलने की तमीज़ है? अगर मान लो आप एक ही बेटे हो तो क्या करोगे? तो आपके सब तो तब तो आपको ही जिम्मेवारी बनती है माँ बाप को। तो अगर आप शहर भी बदलते हो तो अपने माँ बाप को शहर बदलते हो तो भी अपने माँ बाप को अपने साथ रखो, ये आपकी जिम्मेवारी है। मत उनकी बददुआएं लो, मत उनको बीमार छोड़ दो। अगर उनको कुछ हो भी गया तो बददुआ देते देते जाएंगे दुनिया से, और उनकी बददुआएं देने के बाद आपकी उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी, आप कभी सुखी नहीं रह पाओगे। इनके प्यार, इनकी परवरिश को शर्मिंदा मत करो। अगर आपको मजबूरी में वो लोग नहीं आपके साथ शहर भी चलते हैं, अगर उनको अपने उसी स्थान पे रहना चाहते हैं तो उनके लिए कोई हेल्पर रखो, उनसे रोज़ उनसे फ़ोन में बात करो, उनके वीडियो कॉल वीडियो कॉलिंग करो। इस लायक बनो कि माँ बाप कह सकें कि उनको गर्व हो कि हमारा बेटा है, हमारा बहुत ध्यान करता है। जिस दिन माता पिता को आपको गर्व होगा ना, अगर वो आपके नाम से जाने जाएंगे तो समझ लेना कि आपने दुनिया जीत ली। माता पिता के पैसे पर मत कूदो अगर माँ बाप आपके अमीर हैं। आपको पता है माँ जो माता पिता का मेरा है, बात तो तब है जब अगर उनके पास किराए का मकान है और आप घर बनाओ और वहाँ आपको गर्व हो कि हम मकान नहीं बना पाए, बच्चों के पढ़ाने की वजह की वजह से हम अपनी मेहनत, सारा पैसा हमने बच्चों पे लगा दिया, हम कुछ नहीं बना पाए। तो आज हमारे बच्चे ने घर खड़ा कर दिया तो हमारी मेहनत सफल हुई। बल्कि घर का नाम भी उनके उनके नाम पे रखो। हर काम में बल्कि अपने माँ बाप को आगे रखो, हमेशा उनका आशीर्वाद आशीर्वाद अपने साथ रखो। आप देखना आप कितनी ऊंचाइयों पर पहुंच जाओगे, आपको सपना भी नहीं आ सकता होगा। और यह नहीं कि अपनी पत्नी के आने के बाद अगर सास बहू की नहीं बनती है तो जाकर अपनी माँ को वृद्धाश्रम जाके छोड़ाओ। अगर आप अपने माँ बाप के आशीर्वाद के साथ चलोगे ना तो आप देखना आपको नौकरी में तरक्की मिलेगी और आप जो भी काम करते हो आप उसमें भी आगे बढ़ते जाओगे। ये मेरी बात आप स्टैम्प पेपर पे लिख लो, आपके सारे रास्ते ज़िंदगी खुलते रहेंगे। कभी आपको पैसों की कमी नहीं आएगी अगर आप माँ बाप की देखभाल करोगे। माता पिता नहीं रहेंगे तो आपको क्या, कैसे महसूस होगा आप बताओ? आपको यही कोसते रहोगे। मैं वीडियो एंड कहना चाहती हूँ, दोबारा कह रही हूँ कि माँ बाप का ध्यान कर लो। आजकल दो ही बच्चे हैं, अगर आपकी बहन है उसकी शादी हो जाएगी, अगर छोटी है तो भी उसकी शादी हो जाएगी। तो वृद्धाश्रम छोड़ने की भूल कभी मत करना, उनकी बददुआएँ मत लेना, उनकी आंखों में आंसू आपकी वजह से कभी नहीं आने चाहिए। अगर उनकी आंखों में आंसू आए तो भगवान भी आप पर कभी कृपा नहीं करेंगे। अगर आप उनको वृद्धाश्रम छोड़कर आते हैं ना तो लोग भी आप पर विश्वास नहीं करेंगे, आपकी इज्जत ख़त्म हो जाएगी कि जो लड़का अपने माँ बाप का नहीं हुआ वो किसी का क्या होगा। अब मैं वीडियो एंड करती हूँ। ek sabak channel को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करना फ्री है।